तो जानते हैं इस वीडियो को कैसे बनाएं। इस वीडियो को बनाने के लिए हमारे फ़ोन में वी एन ऐप होनी चाहिए। जैसे ही हम वी एन ऐप को ओपन करेंगे तो हमें इस तरीके की विंडो दिखाई देगी। Then इसके बाद ये प्लस वाले सिंबल पे हमें क्लिक करना है जो बॉटम साइड पे है। इसके बाद न्यू प्रोजेक्ट पे टैप करना है और ट्रेन वाली ये वीडियो सेलेक्ट कर लेनी है। और वीडियो सेलेक्ट करने के बाद जो बॉटम साइड पे एरो का निशान दिया हुआ है उस पर टैप करना है। तो अब आप देख सकते हैं हमारी वीडियो सेलेक्ट हो चुकी है। तो हमें वीडियो में से जितना पोर्शन चाहिए उसे हम ट्रिम करके ले लेंगे। तो यहाँ पर मैंने two point nine four second की वीडियो सेलेक्ट कर ली है। फ़ोटोज़ या वीडियो ट्रिम करने के लिए यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं। पहला ऑप्शन है आप फ़ोटो या वीडियो के ऊपर टैप करें, लेफ्ट या राइट ड्रैग करके भी उसको ट्रिम कर सकते हैं। और दूसरा ऑप्शन है फ़ोटो पे टैप करें और नीचे जो ऑप्शन दिया है ट्रिम का उस पर टैप करें और वहाँ से टाइमिंग एडजस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने अपनी वीडियो को ट्रिम कर लिया है। अब आपको बगल में एक स्लाइड दिख रही है जिस पे directed by and input title का ऑप्शन दिख रहा है आपको स्क्रीन पे। तो ये बेसिकली यहाँ पर ये स्लाइड अपना नाम लिखने के लिए है जिसने भी ये वीडियो बनाई है। तो मैंने इस स्लाइड का यूज़ नहीं किया है। और फ़ोटो लेने के लिए इसी के बगल में जो प्लस का सिंबल है इस पर टैप करेंगे, then video oblique photo वाले ऑप्शन पर टैप करेंगे और अपनी फ़ोटोज़ सेलेक्ट कर लेंगे। तो जिस फोटो को आप पहले रखना चाहते हैं उसको पहले सेलेक्ट करिए और जिसको लास्ट में लेना चाहते हैं उसको आपको लास्ट पे सेलेक्ट करना है। एंड then bottom side पे एरो पे क्लिक करना है। तो म्यूजिक सेलेक्ट करने के लिए म्यूजिक वाले आइकन के ऊपर जो प्लस का सिंबल बना हुआ है उस पर टैप करना है, then music पे टैप करना है, then plus वाले सिंबल पे टैप करना है। यहाँ पर आपको चार ऑप्शन मिलेंगे म्यूजिक सेलेक्ट करने के लिए। पहला ऑप्शन है एक्सट्रैक्ट फ्रॉम लिंक। यदि आपके पास कोई लिंक है किसी म्यूजिक का तो आप इस पर सेलेक्ट करेंगे और उस लिंक को डालेंगे तो म्यूजिक ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ जाएगा। दूसरा ऑप्शन है म्यूजिक लाइब्रेरी। यदि आपकी लाइब्रेरी में कोई म्यूजिक है तो उस म्यूजिक को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं इस पर टैप करके। और तीसरा ऑप्शन है एक्सट्रैक्ट फ्रॉम वीडियो। तो यदि आपको किसी वीडियो का ऑडियो पसंद आया है तो उसका ऑडियो आप ले सकते हैं इसके थ्रू इस पर टैप करके। और चौथा ऑप्शन है फाइल मैनेजर। यदि आपके इंटरनल फ़ोन में कोई ऑडियो या गाना जो अभी आप इसमें डालना चाहते हैं अपनी reels में तो आप इस पर टैप करके उसे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक मुझे वीडियो जो थी एक उसका ऑडियो काफ़ी पसंद आया था, तो यहाँ पर जो है वीडियो के थ्रू ऑडियो सेलेक्ट करूँगा। तो ऑडियो सेलेक्ट करने के बाद ओके का बटन प्रेस करना है। तो अब आप देख सकते हैं वो वीडियो ऑडियो के रूप में कन्वर्ट होके यहाँ पर आ चुकी है। तो यहाँ पर आप अपनी ऑडियो का साइज भी बढ़ा या घटा सकते हैं। तो जैसे ही आप अपनी ऑडियो का साइज सेट कर लेंगे तो राइट वाले क्लिक पे टैप करना है। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑडियो, वीडियो एंड फोटोज़ तीनों ही सेलेक्ट हो चुकी हैं।
यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फ़ोटोज़ फ्रेम से बाहर जा रही हैं। तो फ़ोटोज़ को सेंटर में लेने के लिए हम फ़ोटो पर टैप करके रखेंगे, जो ऊपर स्क्रीन चल रही है जहाँ पे हमें फ़ोटो दिखाई दे रही है, फुल साइज़ में जो फ़ोटो दिखाई दे रही है हमें, यहाँ पर टैप करेंगे एंड then इसको ड्रैग करते हुए सेंटर में लाएंगे। तो ऐसे ही हम सारी फ़ोटोज़ को चेक कर लेंगे और उसको सेंटर में ले लेंगे। तो जब हमारी फ़ोटो सारी सेंटर में आ जाएंगी उसके बाद हम इसमें zigzag का एनिमेशन डालेंगे। तो zigzag का एनिमेशन डालने के लिए हम जूम ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे जो बॉटम साइड में है। Then इसके बाद मूव लेफ्ट। तो इसी तरीके से हम अपनी नेक्स्ट फोटो में एनिमेशन देंगे मूव राइट का। एंड सिमिलर वे में हम अपनी सारी फोटो में एनिमेशन देंगे। एक में लेफ्ट का एनिमेशन देंगे, सेकंड में राइट का एनिमेशन देंगे। जब ये एनिमेशन हम सारी फोटोज़ में ले लेंगे तो हमारी वीडियो पेंडुलम स्टाइल में प्ले होगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो वीडियो है पेंडुलम स्टाइल में रन हो रही है, बट अभी इसका टाइमिंग थोड़ा ज़्यादा है। यहाँ पर मैं आपको एक सिंपल ट्रिक्स बताने जा रहा हूँ जिसके थ्रू आप अपनी फ़ोटोज़ को कुछ ही सेकंड्स में अपनी ऑडियो के साथ परफेक्टली मैच कर लेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ऑडियो जो है eight point eight five second की है और जो मेरी ट्रेन वाली वीडियो थी वो two point nine four second की है। तो मैंने यहाँ पर माइनस कर लिया है इसको। Then remaining time बचा है five point nine one second और मैंने दस अपनी फ़ोटो जो सेलेक्ट करी थी उनसे डिवाइड किया तो पर फोटो जो है मेरा पॉइंट फाइव नाइन सेकेंड का आ रहा है। तो यहाँ पर मैं अपनी फ़ोटोज़ को पॉइंट फाइव नाइन सेकेंड में ट्रिम करूँगा। तो अभी जितनी भी फ़ोटोज़ हैं तीन सेकंड के हिसाब से सेट हैं, थ्री बाय डिफ़ॉल्ट तीन सेकंड सेट रहती हैं। तो मैंने जो है अब यहाँ पर पॉइंट फाइव नाइन सेकंड कर लिया है इसको। तो ट्रिम करने के लिए यहाँ पर ट्रिम का ऑप्शन है नीचे बॉटम साइड में, उसको सेलेक्ट करेंगे। Then यहाँ पर इस तरीके की विंडो दिखाई देगी और इसको ड्रैग करते हुए पॉइंट फाइव नाइन सेकंड पे इसको सेट कर लेंगे। तो इसी तरीके से हमने सारी फ़ोटोज़ को ट्रिम कर लिया है। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरी वीडियो परफेक्टली बनके तैयार हो गई है। अब वीडियो को सेव करने के लिए एक्सपोर्ट वाले बटन पे टैप करेंगे जो टॉप साइड में है, right of the corner. Then video की क्वालिटी आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं एंड then right वाले ऑप्शन पे टैप करना है। जैसे ही आप राइट वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे तो यहाँ पर वीडियो एक्सपोर्ट होने लगेगी। जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगी तो हमें यहाँ पर इस तरीके की विंडो दिखाई देगी। आप चाहें तो यहाँ से डायरेक्ट इसको शेयर कर सकते हैं सोशल मीडिया पे, और यदि चाहें तो अपनी गैलरी में सेव कर सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड कमेंट करें। Thank you.